एक और ब्रेली के अंदर मेरे पास भी आ गई थी वो समझ रही थी कि मौलाना भी तावीज गंडे वाले है वो आके कहने लगी मौलाना सहाब हमने का जी बोलिये कि ये तावीज दे दो हमने क्या परिशानी किया है प्रॉब्लम कि मेरा शोहर मेरा कहना नहीं मानता हमने का अच्छा तो हमने का कि तुम क्या चाहती हो तुमारे पीछे पीछे घूमे तुमारा गुलाम बन जाए तो क्या कहती है आपने तो मेरे दिल की वादी छीन ली लड़ू भाए फूर रहे मुलाना साथ आपने ते मेरे दिल की वाती चील ली मैंने का इसको मैं भी पकाऊंँ मैंने का अच्छा तुम्हारे शोहर का नाम क्या था तुम्हारे शोहर का क्या नाम है कैसा मौलाना है क्यों क्या हुआ अरे नाम कैसे ले सकती शोहर का मैंने क्यों क्या हुआ ना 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 तो चाहिए है कि छुद्तकारा बिल जाए हरें चुद्कारा नहीं मिल güzel recognition मेरा मस मेरी बात माँने में मेरे पर चले हम नहीं करना नाम बतानेog तो नहीं बलेंगा तो यह मुद्खा जाएगा जब नाम लिखा जाएगा तभी तो वह तो तेरा गुलाम और लिड़की को बोलते ललो, तो लेके आई, ललो इधर आओ, क्या, तेरे बाप का क्या नाम है, हमने को उससे क्यों पूछ रही है, तुम बताओ, आरे आपको नामी क्या मतलब है ना, हाँ, बता ललो तेरे बाप का क्या नाम है, उसमें का रह्मत अल्ला, यही नाम है, हमने तुम नहीं लेती हूं का नहीं लेती हूं हमने का ये नाम तो तुम्हें लेने ही पढ़ता है कि नहीं लेती हूं हमने का इसका मलत तुम नमाज नहीं पढ़ती हूं का नमाज तो पांच टेम नहीं पढ़ती हूं हमने का उसमें तो नाम आता है कहता नहीं कहती नहीं आता हमन इह जी वितना घाता को सभी जह वो ऑनि यहीं जानेक्व हम दो लेती है इस लंड़ा धूर। उसकी जह कोश्छती हो कहाँ मैं यही तो आस्लाम आलेकु हम सामो्छती ले लिवाम लोक både यदर सलाम फेरती हूं तो इदर कह देती है। शोहर को गुलाम बनाने के बाद उनका भी कामियाब नहीं रह सकती हो। कितनी बदनसीब है वो आरत जो उपने शोहर को अपना गुलाम बनाती है और फिर गुलाम की द्वी बनके रहती है। ये ओरत के लिए पुतनी बड़ी इंसल्ट कीवात है। एक ऊड़ि अपने शोहर को अपनी उंगलियों के शारे पर नचाए और यह सोचे की मेरा घुलाम है और पूचे किसकी बीवी है तो फना साब झरजीस की बीवी कितने ऐसल लग रहा है जैसे ही एक किसी घुलाम की बीवी अपने शोहर को घुलाम बना के रखती है और पिर कितनी इंसर्ट की बात है मेरी बेहनो मेरी कौम की बेडियो अपने शोहर को राजा बना कर रखो बादशा बना कर रखो और सारे जमाने में राजा की और बादशा की बीवी कहलवाओ महरानी कहलवाओ ये तुम्हारी किसमत के लिए ये तुम्हारे लिए बेतर होगा बजाए इसके कि गुलाम की बीवी कहलवाओ राजा और महराजा की बीवी कहलवाने में तुम्हे फक्र होना चाहिए मेरा शोहर तो मेरा बादशा है और मैं उसकी रानी हूँ कि ये अच्छा है मेरा शोहर मेरा गुलाम है और मैं उसकी नोकरानी कैसा लगेगा मैं उसकी बीवी हूँ ये अजीव सी बात हो गई है तो मेरे भाईयों ये बातें मैंने आप के सामने रखी हैं इस एहसास के साथ कि देखिए जनाब मुहम्मद रसुल्लाह सल्लालों का सुबूत दुनिया की हर मजभी किताबों में सारे जबियों ने बताया है तुलसीदा जी ने तो संगराम पुरान में यहां तक लिख दिया यहां पक्चि पात कुछ ना राखूं वेद पुरान सदसद भागूं देश अरब भरग लता सहाए सोधी यल भरम कत सुनो घगुराए राजनीती भव पिरीती दिखावे आपन मत सबका समझावे तब तक मत दिकोया बिना महामद पार नहोया मत मानी मीठी कोया मानी आवास जब तक इस दुनिया में मीठी आवास यानि लाख कि रहेगा तुलसिदा जी कहते है बिना महामद पार नहोया उस वक्त कोई भी बिगेर मुहम्मद रसुल्ला के रास्ते पर चले हुए जन्नत नहीं पासकता है रास्ते निजात नहीं पासकता है ये मंतर का एक लाइन आज हमने लगाई है आपके सामने हमने ये साबित करने की कोशिश की है कि इसलाम सबका है मुहम्मद रसुल्ला भी सबके नभी है अब हमारे तमाम भाईयों को इसी इसलाम की तरफ और उसी नभी आखरी पेगंबर जनाब मुहम्मद रसुल्ला की तरफ आ जाना चाहिए